ये एक हुमनोईड रोबोट एलेस है ये दोड़ सकता है कूद सकता है और मुश्किल बादाओं को भी पार कर सकता है इतना ही नहीं एलेस ब्लैक फ्लिप कही जाने वाली उल्टी पल्टी भी मार सकता है बीते कई साल से अमेरिकी कमपणी बॉस्टन डायनेमिक्स आकार में इनसान जैसे दिखने वाले ये रोबोट विक्सित कर रही है कोशिश है कि एक दिन ये यूमनोईड एक फिट वैस्क इनसान जैसी शारिरिक गतिवी निहां कर सकें लेकिन ये सब होता कैसे है एलस बॉस्टन डायनेमिक्स में हाइड्रॉलिक हुमनोईड रोबोटों पर एक दशक से ज्यादा समय से हो रहे काम का नतीजा है एलस पांच फूट लंबा और करीब 86 किलो वजन वाला है ये 28 डिग्री के एंगल पर हाइड्रॉलिक्स की मदद से काम करता है इसमें RGV कैमरे और डिफ्ट सेंसर लगे हैं जो इसके कंट्रोल सिस्टम और कंप्यूटर को इनपुट देते हैं इसमें कुल तीन कंप्यूटर लगे हैं पाकाओ हमारी टीम के लिए अच्छी अक्टिविटी है क्योंकि इसमें उन चुनौतियों का पता चलता है जो हमारे सामने है हम एक ऐसा हाई पावर मुवाइल रोबोट बनाना चाहते हैं जो एथलेटिक बिहेवियर को और आगे ले जा सके अलग-अलग हालात में वेभार करने के लिए कंट्रोल अल्गोरिदम हम कैसे डिजाइन करें हमें ये भी देखना है कि रोबोट दूरी कैसे तै करेगा संतुलन के साथ हर एक कदम रखते हुए वह किस पैर पर कितना जोर डालेगा और उस जोर को कैसे ठीक करेगा लेकिन इस सब के पीछे कड़ी मेहनत और कई जटके छुपे हैं कई बार रोबोट इस तरह जखमी होते हैं कि बुरा भी लगता है कभी कभार ज़लाहट होती है रोबोट बहुत क्रेश करते हैं पाकाव करने का फैसला अकेले रोबोट नहीं करते ये तो उस अभ्यास के तरह है जो अथलीट बहतर होने के लिए करता है सैंक्डों बार अभ्यास ताकि वो अपनी किशम ताइम बढ़ा कर उच इस तर के लिए तैयार हो सके एलस के साथ हम यही कर रहे हैं हम उसकी सीमाओं को और बढ़ाने के तरीके खोज रहे हैं ऐसा करने के दौरान कई बार आप बहुत कुछ सीखते हैं मसलन ऐसे रोबोट कैसे बनाए जाएं जो मुह के बल्या पीट के बल गिरने के बाद फिर खड़े हो जाएं और काम करते रहें हम उनके बिहेवियर और कंट्रोल के बारे में बहुत कुछ सीखते हैं एक-एक बारी की पर काम करने के बाद ही बड़ी मुश्किल से ऐसा लमहा आता है जब सब कुछ ठीक ठाक हो ये वीडियो टीम के काम का नतीजा है जाहिर है हमारे पास सबसे पहले एक सौफटवेर टीम है जिसे रोबोट के विवहार और कंट्रोल के लिए जरूरी सौफटवेर बनाना है ये चीजें रोबोट के साथ बहुत अच्छे से मेल खानी चाहिए हमारी एक हाड़वेर टीम भी है जो डांस या पारको जैसे रोटीन के लिए रोबोट को अपग्रेड करती है हमारे टेकनीशियन कई खामियों को ठीक करते हैं जैसे कोई टूट आपार्ट, हाइड्रोलिक लिकेज या एलेक्ट्रिकल फेलियर आउपरेशन स्टाफ इस तरह का माहौल बनाता है जहां रोबोट को टेस्ट किया जा सके इस तरह का एक वीडियो बनाने के पीछे कई परिक्षन और उचस्तर की विश्वसनियत आच्छुपी होती है आने वाले दशकों में यहूमनोइड रोबोट्स और बिक्तर होंगे और तब यह ऐसे कई काम कर सकेंगे जो इनसान अभी सोच भी नहीं सकता